हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका UPSC hindi में। हम लोग देख रहे हैं 108 दिन की सीरीज़ जिसमें अब तक हम लोग कवर कर चुके हैं Ancient History के दो चैप्टर्स। ठीक है, तो ये जो Ancient History की सीरीज़ चल रही है इसमें पहला चैप्टर मैंने आपको पढ़ा था पाषाण काल से संबंधित और दूसरा चैप्टर था जिसमें हम लोगों ने सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जाना था। आज के लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करेंगे वैदिक काल से। ठीक है, तो वैदिक पीरियड जो है ये माना जाता है कि उसके बाद से शुरू हुआ था जब इंडस वैली सिविलाइजेशन का अंत होता है। कुछ लोगों का ऐसा भी मानना है कि सिंधु घाटी सभ्यता का अंत का कारण ही आर्यन लोगों, लोगों का आना था, यानी कि वैदिक काल की शुरुआत थी। ठीक है, स्टार्ट करते हैं टॉपिक से। वैदिक शब्द का जो बना है ये वेद से बना है और वेद का अर्थ होता है ज्ञान। वेद का अर्थ होता है ज्ञान। ठीक, तो यहाँ पे भारत में सैंधव संस्कृति के पश्चात जिस नवीन सभ्यता का विकास हुआ तो उसको वैदिक सभ्यता कहते हैं और इसी को आर्य सभ्यता भी कहा जाता है। ठीक है, क्योंकि ये माना जाता है कि आर्यों के द्वारा ही इस सभ्यता की शुरुआत की गई थी। ठीक, और आर्य शब्द का अर्थ क्या होता है? तो श्रेष्ठ, कुलीन, ये सभी जो है ये आर्य शब्द के अर्थ हैं। ठीक है, एक उत्तम व्यक्ति के रूप में माना जाता है आर्य को, मतलब उसका शाब्दिक अर्थ है ये। इसके साथ ही आर्यों का इतिहास जो है वो मुख्यतः वेदों से ज्ञात होता है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि वेदों को लिखा गया है प्रॉपर तरीके से और इसके साथ ही वेदों को पढ़ा भी जा सकता है। ठीक, तो स्टार्टिंग के लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से प्री हिस्टोरिक पीरियड हुआ है, फिर उसके बाद हिस्टोरिक पीरियड हुआ है। तो हिस्टोरिक पीरियड ऐसे, ऐसा काल था जिसमें जो भी रिटर्न सोर्स थे वो हम लोग पढ़ सकते हैं उसको। तो ये वेद जो है ये इसी कैटेगरी में आते हैं। समानता जो वैदिक साहित्य है इसकी रचना का श्रेय आर्यों को ही दिया जाता है। ठीक है, यहाँ पे जो किस आ, कहाँ से इनका मूल निवास था या कहाँ से ये मेन इनका सोर्स हुआ है, उसके बाद इनका जो आ, भारत की तरफ पलायन हुआ था, इस सबको लेके काफ़ी मतभेद हुए हैं और सभी इतिहासकार जो हैं वो अलग-अलग विचार रखते हैं इस पे। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषा में आप लोगों को ये पीडीएफ जो है ये टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। revision series है तो इसको एक बार आप लोग खुद से भी रीड करिए और जो भी लेक्चर में बताया जा रहा है ध्यान से सुनिए उसको और कोशिश करिए कि लेक्चर के साथ साथ ही याद करते हुए चलें। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है आर्यों का मूल निवास स्थान, उसके बाद कुछ विद्वानों द्वारा क्या माना गया है। ठीक, तो एल डी काल के द्वारा माना गया है कि ये कश्मीर या फिर हिमालय क्षेत्र, क्षेत्र के निवासी थे, मूलतः वहाँ के निवासी थे। उसके बाद ये लोग जो है सभ्यता का विकास करने के लिए आते हैं। फिर उसके बाद ब्रह्म ऋषि देश से माना गया है गंगानाथ झा के द्वारा।
सप्त सैंधव प्रदेश से माना गया है अविनाश चंद्र दास के द्वारा। ठीक है, तो अविनाश चंद्र दास का कहना था कि ये लोग सप्त सैंधव प्रदेश से आए हैं। मुल्तान से आए हैं ऐसा त्रिवेदी जी का मानना था। और रूस से आए हैं, दक्षिणी रूस से आए हैं, इंपॉर्टेंट है, ये गॉर्डन चाइल्ड का मानना था। मध्य एशिया यानी कि मिडल ईस्ट से आए हैं, मिडल, मिडल एशिया से आए हैं, ऐसा मैक्स मूलर का कहना था। इस पे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मध्य एशिया से आए हैं, मैक्स मूलर का कहना था। उत्तरी ध्रुव से आए हैं यानी कि आर्कटिक से आए हैं, ऐसा बाल गंगाधर तिलक का कहना था। ठीक है, तिब्बत से आए हैं ऐसा स्वामी दयानंद सरस्वती का कहना था, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जर्मनी से आए हैं ऐसा हर्ट एंड पेंका का कहना था। और हंगरी से आए हैं ऐसा गाइल्ड का कहना था। ठीक, तो यहाँ पे ये सभी चीज़ें जो है ये आप लोग याद कर सकते हैं, इस पे भी प्रश्न पूछे जाते हैं और match the following type questions भी पूछे जा सकते हैं, तो दोनों के लिए ही प्रिपेयर करिए, टेबल के फॉर्म में चीज़ें याद करते हुए चलिए। वैदिक काल को दो भागों में विभाजित किया जाता है, एक ऋग वैदिक काल माना जाता है और एक माना जाता है पूर्व वैदिक काल। ठीक है, या फिर उत्तर वैदिक काल, मतलब कि ऋग वैदिक काल दो पार्ट्स में है। एक है ऋग वैदिक काल जो माना जाता है कि 1500 से 1000 बीसी तक है, और उत्तर वैदिक काल यानी कि पोस्ट वैदिक पीरियड, पोस्ट वैदिक पीरियड जो कि माना जाता है 1000 से 600 या, या फिर 500 बीसी तक। ठीक है, तो ऋग वैदिक काल को ही पूर्व वैदिक काल भी कहा जाता है, यानी कि प्री वैदिक पीरियड कहा जाता है, ऋग वैदिक पीरियड या फिर पूर्व वैदिक पीरियड। और इसके बाद आता है उत्तर वैदिक पीरियड जिसको पोस्ट वैदिक काल कहा जाता है। और इसका जो टाइमलाइन है वो मैंने आपको बता दिया कि यानी कि टोटल वैदिक पीरियड जो है वो लगभग 1500 से 500 बीसी तक है, जिसमें से 1500 से 1000 माना जाता है ऋग वैदिक काल और 1000 से 500 माना जाता है उत्तर वैदिक काल। ठीक है, अब इसमें कुछ डिफरेंस है, जैसे कि ऋग वैदिक काल की अगर बात की जाए तो जो ऋग्वेद पाए गए हैं उनसे इनके इतिहास के बारे में पता चलता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे कहीं पे भी लोहे का उल्लेख नहीं मिलता है, तो iron was not known to Rig Vedic period. हालांकि वैदिक पीरियड में माना जाता है कि आ, आ, लोहे की खोज हो चुकी थी, लेकिन ऋग वैदिक काल से संबंधित नहीं है, वो उत्तर वैदिक काल से संबंधित है। ठीक है, उत्तर वैदिक काल में लोहे का उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद में जो नदी सूक्त है इसमें 21 नदियों का वर्णन मिलता है, इस पे भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 21 नदियों का वर्णन मिलता है जिसमें सबसे पश्चिम में कुंभा, कुभा और सबसे पूर्व में गंगा का उल्लेख है। ऋग्वेद में अफगानिस्तान की चार नदियों, अभी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अफगानिस्तान की चार नदियों का उल्लेख मिलता है जिसमें है सबसे पहले क्रूमू, कुभा, गोमती और सुवस्तु। ठीक, ये चारों का नाम याद रखिए, ये चारों ही नदियां अफगानिस्तान में फ्लो करती हैं, क्रूमू, कुभा, गोमती और सुवास्तु। ठीक है, ऋग्वेद में सप्त सैंधव प्रदेश की सात नदियों का उल्लेख है। अभी ये जो है ये भी आप लोग याद रखिए, क्योंकि ये जो सात नदियां हैं इन पे भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। सरस्वती, विपासा, परुष्णी, वितस्ता, सिंधु, शुतुद्री और अस्किनी। ठीक, ये सभी जो हैं ये पुराने नाम हैं, यानी कि वैदिक पीरियड के नाम हैं। करेंटली इन सभी नदियों के नाम जो हैं वो दूसरे जो सप्त सिंधु नदियां हैं उनके नाम जो हैं वो दूसरे हैं। तो ये सभी नाम भी आप लोग देख सकते हैं। इसके साथ ही इनके जो नए नाम हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं, बता देती हूँ मैं आपको, इस पे भी क्वेश्चन जो है ये पूछा जाता है। तो ऋग्वैदिक काल की नदियाँ, प्राचीन नाम और इनके कुछ मॉडर्न नाम यानी कि आधुनिक नाम। ठीक है, अस्किनी को चेनाब के नाम से जाना जाता है। अस्किनी, चेनाब याद कर लीजिए, क्योंकि बेसिकली क्या है कि लेक्चर के साथ साथ चीज़ें अगर याद करते रहेंगे आप लोग तो बहुत सारी चीज़ें जो होती है वो आसान हो जाती है। एटलीस्ट दिन भर का आप लोगों का एक टास्क कंप्लीट हो जाता है कि हिस्ट्री की इतनी सारी चीज़ें हमने रिवाइज कर ली। ठीक है, कई सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो ऑलरेडी ये सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं, कुछ लोगों के लिए ये सब न्यू होगा, तो जो जो बच्चे नए हैं उनके उनको थोड़ा टाइम लगेगा रिवाइज़ करने में, बट जो बच्चे आ, पहले भी पढ़ चुके हैं उनके लिए तो ये रिवीजन सेशन ही चल रहा है, तो आप लोग साथ साथ में ही याद करते चलिए। अस्किनी चेनाब, अस्किनी चेनाब, ठीक है। फिर विपासा या बिपासा, ऐसा ब्यास नदी को कहा जाता है। ठीक है, तो ब्यास और बिपासा ये आप लोग याद कर सकते हैं। परुष्णी रावी नदी को कहा जाता है, परुष्णी। वितस्ता झेलम को कहा जाता है, वितस्ता झेलम। कुभा जो है वो काबुल को कहा जाता है। क्रूमू जो है वो कुर्रम को कहा जाता है। गोमती गोमल को, सुवास्तु स्वात नदी को, सदानीरा गंडक नदी को, शुतुद्री सतलज नदी को, दृष्टद्रवी द्वती ये घग्गर नदी को कहा जाता है। ठीक है, तो ये सभी नदियां जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पर भी क्वेश्चन जो है वो डायरेक्टली पूछे जाते हैं। ऋग्वेद की अगर बात की जाए तो यहाँ पे यमुना नदी का तीन बार उल्लेख किया गया है। ध्यान दीजिएगा, ये डेटा भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यमुना नदी का उल्लेख जो है वो तीन बार किया गया है, गंगा नदी का उल्लेख जो है वो एक बार किया गया है। ठीक, कश्मीर की एक नदी मरुद्विदा का उल्लेख किया जाता है। ऋग्वेद में सिंधु नदी का उल्लेख जो है वो सर्वाधिक बार हुआ है। ठीक है, तो इस पे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मैक्सिमम बार जो है वो किस नदी का उल्लेख मिलता है, तो वो इंडस नदी का उल्लेख जो है वो सबसे ज़्यादा बार मिलता है। और सबसे पवित्र नदी जो है वो सरस्वती को माना जाता था, उस समय की सबसे पवित्र नदी सरस्वती थी। सरस्वती को ही मातेतमा, देवीतमा या नदीतमा के नाम से भी जाना जाता है। तो ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, मातेतमा, देवीतमा, नदीतमा, यानी कि प्रमुख नदी माना जाता है। इसके साथ ही सिंधु नदी को उसके आर्थिक महत्व के कारण हिरण्यनी कहा जाता है। ठीक है, तथा इसके गिरने की जगह को परावत अर्थात अरब सागर बताई गई है।
ठीक है, तो ये ये दोनों नाम भी आप लोग याद कर सकते हैं। इस पर भी क्वेश्चन जो है वो डायरेक्टली पूछा गया है, इसलिए आपको यहाँ पे बताया जा रहा है। गंगा यमुना दो, दोआब एवं उसके समीपवर्ती क्षेत्रों को आर्यों ने ब्रह्मर्षि देश कहा है। ठीक, तो यहाँ पे प्लेन्स वाला जो एरिया था उसको ब्रह्मर्षि देश कहा गया है आर्यनों के द्वारा। इसके साथ ही मध्य देश कहा गया है हिमालय और विंध्याचल के पर्वतों के बीच के क्षेत्र को मध्य देश के नाम से जाना जाता है। संपूर्ण भारत को आर्यावर्त के नाम से भी जाना जाता है। ठीक, तो यहाँ पे ओरिजिनल होम ऑफ आर्यंस और ये टेबल किस इतिहासकार ने क्या कहा था, ये टेबल ऑलरेडी हम लोग हिंदी में देख चुके हैं। देख सकते हैं यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों ही नोट्स जो हैं वो अवेलेबल हैं। 1400 बीसी के बोगाज कोई यानी कि एशिया माइनर के एक अभिलेख से ऋग्वैदिक काल के देवताओं के बारे में पता चलता है, जिसमें प्रमुख थे इंद्र, वरुण, मित्र तथा नासत्य। इन सभी का उल्लेख मिलता है। इंद्र और वरुण के बारे में क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाते हैं। बोगाज कोई कोई जो है ये एशिया माइनर में स्थित है और यहाँ पे एक अभिलेख प्राप्त होता है जो कि ऋग्वैदिक काल से संबंधित है। इसके बाद वैदिक साहित्य जो है इसको श्रुति के नाम से जाना जाता है। ठीक है, श्रुति का अर्थ होता है सुना हुआ। ठीक, तो जो किसी के द्वारा ये सुना गया है और उसके द्वारा ये लिखा गया है, इस तरह से श्रुति इसको आ, कहा जाता है वैदिक साहित्य को। भारतीय साहित्य में वेद के जो वेद जो है वो सर्वा सर्वाधिक प्राचीन है और इसको चार भागों में विभाजित किया गया है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, जिसमें ऋग, यजुर और सामवेद को वेद त्रयी कहा जाता है या फिर त्रयी के नाम से जाना जाता है और अथर्ववेद जो है वो इसमें इंक्लूड नहीं किया जाता है। ठीक है, तो ऋग, यजुर और साम को मिलाकर वेद त्रयी माना जाता है। प्रत्येक वेद के भी चार भाग हैं, जिसमें से आता है संहिता, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक और उपनिषद। ठीक है, तो इन सभी वेदों के भी चार अन्य अंग हैं, इनके भी बारे में लिखा हुआ है, संहिता, ब्राह्मण ग्रंथ, अरण्यक और उपनिषद। ऋग्वेद में कुल दस मंडल हैं, एक हज़ार अट्ठाईस जो है वो सुत हैं और one zero five five two जो है ये ऋचाएं हैं। ठीक है, ऋग्वेद में दो से सात तक के जो मंडल हैं ये सबसे प्राचीन माने जाते हैं, दो से सात तक के मंडल। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है ऋग्वेद के मंडल और उसके रचयिता के नाम। ठीक है, तो ऋग्वेद के कुछ मंडल दिए हुए हैं, इसमें जो इंपॉर्टेंट है वही हम लोग देखेंगे और रचयिता के नाम दिए हुए हैं। प्रथम मंडल जो है वो मेधातिथि के द्वारा लिखा गया है, इसके साथ ही मधुच्चमडा के द्वारा लिखा गया है। द्वितीय मंडल गृत्स गृत्स मद के द्वारा लिखा गया है। तृतीय मंडल जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये विश्वामित्र के द्वारा लिखा गया है और इसमें गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है। चतुर्थ मंडल जो है ये वामदेव के द्वारा लिखा गया है, ये भी आप लोग देख सकते हैं। पंचम अन्नी के द्वारा लिखा गया है। षष्ठम जो है ये भारद्वाज के द्वारा लिखा गया है।
सप्तम मंडल जो है ये वशिष्ठ के द्वारा लिखा गया है। अष्टम जो है ये कण्व और अंगिरस के द्वारा लिखा गया है। नवम मंडल जो है ये सोम देवता और अन्य ऋषियों के द्वारा लिखा गया है। और दशम मंडल यानी कि आखिरी मंडल जो है ये विमदा, इंद्र, सची और अन्य के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, तो यहाँ पे मंडल से रिलेटेड भी प्रश्न पूछे जाते हैं। ये जो टेबल बनी हुई है इसको आप लोग देख सकते हैं, इसको रीड आउट कर सकते हैं। ऋग्वेद के जो तृतीय मंडल है इसमें गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है और इसके रचनाकार को विश्वामित्र को माना जाता है। इसके रचनाकार जो थे वो विश्वामित्र थे। यह सविता सूर्य देवता को समर्पित है। ठीक है, तो यहाँ पे ये सूर्य देवता को समर्पित है गायत्री मंत्र। ऋग्वेद के नौवें मंडल में सभी 114 सूत्र जो हैं ये सोम को समर्पित हैं। ठीक है, तो सोम को समर्पित है नौवां मंडल, नाइन्थ मंडल, ये भी आप लोग देख सकते हैं। इसके साथ ही प्रारंभ में तीन वर्णों का उल्लेख मिलता है, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य। शूद्र शब्द का शब्द का जो उल्लेख है ये ऋग्वेद के दसवें मंडल में मिलता है, इसके पुरुष सूक्त में मिलता है। इस पे भी क्वेश्चन पूछा गया है, दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में शूद्र शब्द का वर्णन मिलता है, यानी कि अब चार वर्ण हो जाते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ऋग्वेद में मंत्रों का उच्चारण करके यज्ञ संपन्न कराने वाले पुरोहित को हो, होता या होत्री कहा जाता है। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हर वेद से संबंधित कुछ ब्राह्मण ग्रंथ हैं, तो इस ऋग्वेद के जो हैं दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, ऐत्रेय और कौशितकी। ठीक है, ऐत्रेय और कौशितकी जो हैं ये दोनों ही ब्राह्मण ग्रंथ हैं, इसको भी आप लोग देख सकते हैं। पतंजलि के अनुसार ऋग्वेद की 21 शाखाएं हैं। ठीक, ऐत्रेय ब्राह्मण में शुनाशेप आख्यान का वर्णन मिलता है, कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। तो यहाँ पे आप लोग याद करिए कि इसको यज्ञ को संपन्न करवाने को होता कहते हैं और ऐत्रेय और कौशितकी जो है ये ऋग्वेद के दो ब्राह्मण हैं, बस इतना ही याद करना है। इसके साथ ही यजुर्वेद में स्त्रोत और कर्मकांड का वर्णन है, तो यहाँ पे यजुर्वेद कर्मकांड से संबंधित है। यह वेद गद्य और पद्य दोनों में ही है। ठीक है, इंग्लिश में पोयम और प्रोज जो है वो दोनों में ही वर्णित है, गद्य और पद्य में। यजुर्वेद में कर्मकांडों को संपन्न कराने वाले पुरोहित को अधर्व्यु कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, अधर्व्यु कहा जाता है यजुर्वेद में। इसकी भी दो शाखाएं हैं, यानी कि यहाँ पे भी दो ब्राह्मण ग्रंथ जो हैं वो अवेलेबल हैं, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। ठीक है, जो कृष्ण यजुर्वेद है ये गद्य और पद्य दोनों में ही पाया जाता है और शुक्ल यजुर्वेद सिर्फ पद्य में पाया जाता है। ठीक, यजुर्वेद का जो अंतिम भाग है ईशोप उपनिषद, इसका संबंध याज्ञिक अनुष्ठान अनुष्ठान से ना होकर के आध्यात्मिक चिंतन यानी कि फिलॉसफी पे भी बेस्ड है यजुर्वेद का जो अंतिम भाग है, जिसको ईश ईशोप उपनिषद कहा जाता है। शुक्ल यजुर्वेद की मुख्य शाखाएं काण्व और मध्यान्दी।
है। ठीक है, तो यहाँ पे शुक्ल यजुर्वेद के बारे में भी कुछ बातें जो है वो आपको पता होनी चाहिए। इसके साथ ही शुक्ल यजुर्वेद को वाजसनेय भी कहा जाता है। ठीक है, तो इस नाम से भी कंफ्यूज नहीं होना है, ये शुक्ल यजुर्वेद को ही कहा जाता है। फर्दर अगर कृष्ण यजुर्वेद की बात की जाए तो इसकी भी कुछ प्रमुख शाखाएं हैं, जैसे कि तैत्तिरीय, काठक, मैत्रायणी और कपिल कपिष्ठल। ठीक है, तो ये सभी भी आप लोग याद कर सकते हैं। बस एक बार रिवाइज कर लीजिए क्योंकि इस पे ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे नहीं जाते हैं। पूछे क्या जाते हैं कि यजुर्वेद के दो प्रमुख शाखाएं हैं, एक कृष्ण यजुर्वेद, एक शुक्ल यजुर्वेद। ठीक है, शतपथ ब्राह्मण जो है वो शुक्ल यजुर्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है। ठीक, तो इसका जो विभाजन किया गया है यजुर्वेद का, जिसमें से शुक्ल यजुर्वेद का जो ब्राह्मण ग्रंथ है यह है शतपथ ब्राह्मण। ठीक, इस पे क्वेश्चन जो है ये पूछे जाते हैं। शतपथ ब्राह्मण जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है सामवेद। तो साम का अर्थ होता है संगीत यानी कि गायन। ठीक है, सामवेद में यज्ञों के अवसर पे गाए जाने वाले मंत्रों का संग्रह दिया गया है और जो भी व्यक्ति इन मंत्रों का को गाता है उसको उगदाता कहते हैं। ठीक, तो यहाँ पे इसको उच्चारण करने वाले, इन मंत्रों को उच्चारण करने वाले व्यक्ति को उगदाता कहते हैं और ये भी प्रश्न जो है ये पूछे जाते हैं। सामवेद में कुछ 1875 ऋचाएं हैं जिसमें से 75, आई थिंक यहाँ पे एक लाइन मिसिंग है इसलिए ये स्टेटमेंट पूरी नहीं है, आप लोग बस इतना ही याद रखिए कि 1875 ऋचाएं हैं। ठीक है, सामवेद की कुछ प्रमुख शाखाएं हैं जिसको कहा जाता है कौथुमीय, राणायनी और जैमिनी। ठीक है, तो ये सब, सभी जो प्रमुख शाखाएं हैं ये भी आप लोग याद कर सकते हैं, कौथुमीय, राणायनी और जैमिनी, ये सभी सामवेद की शाखाएं हैं। अथर्ववेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाले पुरोहित को ब्रह्मा कहा जाता है। ठीक, और अथर्ववेद में मगध और अंग जो हैं दोनों ही जो महाजनपद थे इनका उल्लेख जो है वो मिलता है। दोनों को दूरस्थ प्रदेश के नाम से जाना जाता है, मगध और अंग। इस पे क्वेश्चन पूछे गए हैं कौन से महाजनपद का उल्लेख जो है वो अथर्ववेद में मिलता है, तो पहला है मगध, दूसरा है अंग। इसमें सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियों के नाम से जाना गया है। इसमें सामान्य मनुष्य के विचारों, विश्वासों और अंधविश्वासों का वर्णन मिलता है। अथर्ववेद की दो प्रमुख शाखाएं हैं, पिपलाद और शौनक। ठीक, इस पे भी प्रश्न जो है वो पूछे नहीं जाते हैं तो इसको चाहें तो आप लोग स्किप कर सकते हैं। अथर्ववेद की दो शाखाएं हैं। याज्ञवल्क्य और गार्गी के प्रसिद्ध संवाद का उल्लेख जो है ये बृहदारण्य रण्यक उपनिषद में मिलता है, तो ये भी आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, इस पे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बृहदारण्यक उपनिषद में किसके बीच के संवाद जो हैं वो मिलते हैं। इसके बाद कठोप उपनिषद में यम और नचिकेता के संवाद का उल्लेख किया गया है। ठीक है, ये कृष्ण यजुर्वेद का ही उपनिषद है, यहाँ पे यम और नचिकेता के संवाद का उल्लेख किया गया है। सत्यमेव जयते, इस पे क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। सत्यमेव जयते जो शब्द है ये मुंडोक उपनिषद से लिए गए हैं।
अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण है जिसको गोपथ ब्राह्मण कहा जाता है, ठीक है। तो अथर्ववेद का गोपथ ब्राह्मण जो है ये एकमात्र ब्राह्मण है। इसके साथ ही इसका कोई आरण्यक भी नहीं है। उपनिषद दर्शन का आधारित पुस्तकें हैं, इन्हें वेदांत कहा जाता है, ठीक है। तो उपनिषद दर्शन पर आधारित जो पुस्तकें हैं उपनिषद दर्शन पे, इनको वेदांत कहा जाता है। इसके साथ ही उपनिषद का अर्थ होता है कि शिष्य के द्वारा, मतलब गुरु के समीप, गुरु के समीप बैठ के शिष्य द्वारा ली गई जो शिक्षा होती है या ज्ञान होता है, इसको उपनिषद कहा जाता है, ठीक है। इसमें पहली बार, प्रथम बार मोक्ष की चर्चा मिलती है। तो ये भी प्रश्न पूछे जाते हैं कि मोक्ष की चर्चा किसमें मिलती है, तो उपनिषद में मिलती है। वेदांग की जो संख्या है वो छः है, इस पे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। छः है संख्या में, जिसका नाम है शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष, ठीक। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। पुराणों की अगर बात की जाए तो इनकी संख्या जो है ये अट्ठारह है, जिसमें से मत्स्य, मार्कंडे, भविष्य, भागवत, ब्राह्मण, ब्रह्मवैवर्त, ब्रह्म, वामन, वराह, विष्णु, वायु, अग्नि पुराण, नारद पुराण, पद्य पुराण, पद्म पुराण, लिंग पुराण, गरुड़ पुराण, कूर्म और स्कंद पुराण जो है ये सभी संख्या है, ठीक है, ये सभी पुराण हैं, ठीक है। इनकी रचना जो है लो, वो लोहमर्ष, लोह, लोमहर्ष ऋषि के द्वारा की गई थी तथा उनके पुत्र उग्रश्रवा द्वारा की गई थी, ठीक है। तो लोमहर्ष ऋषि आप लोग याद कर सकते हैं। इसके साथ ही इसमें कुछ कलयुग के राजाओं का भी विवरण जो है वो मिलता है। एक इम्पॉर्टेंट युद्ध है जिसको दशराज्ञ युद्ध कहा जाता है। ये ऋग्वेद के सातवें मंडल में इसका, इसका उल्लेख मिलता है। यह परुष्णी नदी, जिसको आधुनिक रूप से रावी नदी माना जाता है, इस तट पे ये युद्ध हुआ था। इस युद्ध में राजा सुदास तथा अन्य दस राजाओं के एक संघ के बीच में ये युद्ध होता है, ठीक है। तो एक राजा जिसका, जिनका नाम है सुदास, और उनके विपक्ष में दस राजाओं का एक संघ था, उनके बीच में युद्ध होता है जिसको दशराज्ञ युद्ध कहा जाता है और परुष्णी नदी के तट पर ये युद्ध जो है ये लड़ा जाता है। इसके साथ ही इस युद्ध में सुदास की विजय होती है। सुदास के जो पुरोहित होते हैं ये होते हैं वशिष्ठ। अभी यहाँ पे जो पुरोहित है, ये माना जाता है कि पुरोहित लोग जो थे ये युद्ध के समय राजा के साथ ही जाते हैं, ठीक। तो यहाँ पे पुरोहित का अर्थ यहाँ पे प्रीस्ट से नहीं है जो मंदिर में बैठे हैं, ये लोग साथ में राजा के साथ ही जाया करते थे उनके युद्ध में, ठीक है। और राजा को किसी भूमि का स्वामी नहीं माना जाता था ऋग्वैदिक काल में, इसको युद्ध में जन का नेता माना जाता था, मतलब युद्ध करने के लिए ही राजा को बनाया जाता था। इसके साथ ही पुरोहित, सेनानी और ग्रामणी का भी उल्लेख जो है वो ऋग्वेद में मिलता है।
इसके साथ ही गुप्तचर और दूत का उल्लेख भी मिलता है ऋग्वेद में। ऋग्वैदिक जो समाज था ये पितृसत्तात्मक था, ठीक है, पेट्रियाल पेट्रियार्कल जो था सोसाइटी हुआ करती थी, यानी कि जो भी पुरुष था उसको डोमिनेटिंग माना जाता था परिवार में। इसके साथ ही ऋग्वेद में घोषा, लोपमुद्रा, विश्ववारा, अपारा, अपाला, ये तीन चारों ही नाम जो है ये इम्पॉर्टेंट है। ये सभी जो हैं ये शिक्षित स्त्रियां थीं और साथ ही इन्होंने कुछ मंत्रों की रचना भी की है, ठीक है। तो इस पे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। घोषा, लोपमुद्रा, विश्ववारा और अपाला जो हैं ये सभी स्त्रियां हुआ करती थीं, जिसमें से लोपमुद्रा जो है ये अगस्त ऋषि की पत्नी हुआ करती थी, ठीक। आर्य जो हैं वो मांसाहारी तथा शाकाहारी दोनों ही प्रकार के हुआ करते थे और जो अधिक महत्वपूर्ण भोजन था उसमें दूध, घी, दही इत्यादि जो मिल्क प्रोडक्ट हैं वो पाए आ, मतलब उस टाइम पे विशेष महत्व रखते थे। इसके साथ ही दूध की पकी हुई खीर का भी उल्लेख जो है वो मिलता है यहाँ पे। जौ के सत्तू को दही में मिलाकर करम्भ नामक खाद्य पदार्थ भी बनाया जाता था। इसके साथ ही ऋग्वैदिक काल में तीन प्रकार के वस्त्र प्रचलित थे, जिसको नीवी, वासस और अधिवास्य भी कहा जाता था। स्त्री और पुरुष जो थे ये दोनों ही आभूषण पहनते थे। इसके साथ ही यहाँ पे कुछ मनोरंजन के साधन भी हुआ करते थे, जैसे कि रथ दौड़, घुड़दौड़ और पासा खेलना। आर्य की जो संस्कृति थी वो मूलतः ग्रामीण थी, ठीक है। तो अभी हमने पढ़ा था कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी वो सभी अर्बन सिविलाइजेशन मानी जाती है, बट आर्यों का जो समाज था ये ग्रामीण यानी कि रूरल समाज था। कृषि और पशुपालन जो था ये इनके आर्थिक जीवन का मूल आधार माना जाता है। हालांकि पशुपालन की तुलना में कृषि का उल्लेख जो है वो काफ़ी कम बार मिला है, तो ऐसा माना जाता है कि मेन काम जो था वो इनका पशुपालन का ही हुआ करता था, कृषि जो था वो काफ़ी कम हुआ करता था। अगर कृषि योग्य भूमि की बात की जाए तो उसको उर्वरा या क्षेत्र कहा जाता था, ठीक है। इसके साथ ही अगर समाज की बात की जाए तो यहाँ पे जो व्यवसाय था ये अनुवांशिक यानी कि हेरिडिटरी नहीं था, ठीक है। तो जिसका जो पिता है वो जिस व्यवसाय में, ज़रूरी नहीं है कि पुत्र भी उसी व्यवसाय में हो। और कौन से व्यवसाय जो थे वो वहाँ पे ऋग्वैदिक काल में मिलते हैं उल्लेख, जैसे कि बढ़ई मिलता है, स्वर्णकार मिलता है, चर्मकार मिलता है और धातु का काम करने वाला कुंभकार आदि का उल्लेख जो है ये मिलता है। कटाई और बुनाई दोनों ही स्त्री और पुरुष दोनों के ही द्वारा की जाती थी, ठीक है। ऋग्वैदिक काल में पता चलता है कि सिंध और गांधार प्रदेश जो है वो सुंदर ऊनी वस्त्रों के लिए विख्यात था। इसके साथ ही व्यापार जो है ये बार्टर सिस्टम यानी कि अदला बदली प्रणाली पर आधारित था। यहाँ पे कोई भी किसी भी प्रकार के सिक्कों का उल्लेख नहीं मिलता है, कॉइन्स का उल्लेख नहीं मिलता है। यहाँ पे जो व्यापार है वो बार्टर सिस्टम पे हुआ करता था, यानी कि आदान प्रदान, वस्तुओं के आदान प्रदान प्रणाली पर ही ये इसका आधार था। इसके साथ ही कुछ निष्क का उल्लेख मिलता है।
माना जाता है कि एक प्रकार का कॉइन के रूप में ही हुआ होता है यहाँ पे, लेकिन बार्टर सिस्टम ही आप लोग याद रखिए, निष्क का नाम आप लोग याद कर सकते हैं। इसके साथ ही व्यापार और वाणिज्य का जो काम था वो पणी वर्ग के लोग के द्वारा किया जाता था, ठीक है। तो व्यापारियों को पणी नाम से जाना जाता था, ठीक है। इसके साथ ही ऋग्वैदिक काल के लोग जो थे वो लोहे से परिचित नहीं थे। यहाँ पे बात हो रही है ऋग्वैदिक काल की, यानी कि वैदिक काल में जो प्री वैदिक काल है उसकी बात हो रही है। यहाँ के लोग लोहे से परिचित नहीं थे। अब कुछ शब्द हैं और उनके अर्थ हैं जिस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि नीवी मैंने आपको बताया था, ये कमर से नीचे पहने जाने वाले कपड़े को कहा जाता है नीवी। वासस जो है वो कमर से ऊपर पहने जाने वाले कपड़े को कहा जाता है। अधिवासस जो है वो ऊपर से धारण किए जाने वाले चादर या ओढ़नी को कहा जाता है, ठीक है। तो जो भी दुपट्टा जैसा लिया जाता है उसको अधिवासस कहा जाता है। तक्षा जो है वो बढ़ई को कहा जाता है। कर्मा जो है वो धातु कर्म करने वाले व्यक्ति को कहा जाता है। वेकनाड जो है ये सूदखोर को कहा जाता है, कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। अरित्र जो है ये पत, पतवार को कहा जाता है। अरित्री जो है वो नाविक को कहा जाता है, ठीक है। तो ये भी आप लोग देख सकते हैं। इसके साथ ही ऋग्वैदिक काल में अगर देवी देवताओं की बात की जाए तो इंद्र को विश्व का स्वामी माना जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट देवता जो है वो इंद्र को माना जाता है और देवताओं को तीन प्रकार से विभाजित किया जाता है। एक पृथ्वी के देवता, आकाश के देवता और तीसरे हैं अंतरिक्ष के देवता, जिसमें पृथ्वी के देवता थे पृथ्वी, अग्नि, वनस्पति और सोम, ठीक है। आकाश के देवता माना जाता है वरुण, सूर्य, मित्र, पूषण, विष्णु, अश्विन को। और अंतरिक्ष के देवता माने जाते हैं इंद्र, रुद्र, आपह, वायु, वात। ये सभी जो हैं ये अंतरिक्ष के देवता माने जाते हैं, ठीक है। तो ये सभी जो हैं देवी देवताओं के जो नंबर्स हैं उनकी संख्या जो है ये बढ़ती जा रही है, देख सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो ऋग्वेद में सबसे इंपॉर्टेंट जो थे वो इंद्र देव थे और इनको पुरंदर यानी कि किलों को तोड़ने वाला देवता माना जाता था। सर्वाधिक सूक्त जो हैं ये भी इंद्र को ही समर्पित हैं, लगभग माना जाता है ढाई सौ सूक्त जो है, मंत्र जो है ये इंद्र को समर्पित हैं। इसके बाद इंद्र के बाद आता है अग्निदेव। अग्निदेव को 200 सूक्त जो है ये समर्पित हैं और ये दूसरे सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता माने जाते हैं, ठीक है। इंद्र को वर्षा का देवता माना जाता है, इसीलिए क्योंकि एग्रीकल्चर या कृषि जो है वो वर्षा से सबसे ज़्यादा प्रभावित होती थी, इसीलिए इंद्र को प्रमुख देवता माना जाता था। और तीसरा स्थान जो है ये सोम को दिया गया है, ठीक है। तो चंद्रदेव को तीसरा स्थान जो है ये दिया गया है। नेक्स्ट है उत्तर वैदिक काल के कुछ महत्वपूर्ण प्रमुख राजाओं के नाम, जैसे कि का मतलब प्रमुख राज्यों के नाम जैसे कि काशी, कोसल, कुरु, पांचाल, विदेह, मगध और अंग। ये सभी उत्तर वैदिक काल में इनका उल्लेख जो है ये मिलता है। उपनिषद में कुछ क्षत्रिय राजाओं का भी उल्लेख है और राजाओं को विभिन्न नाम से जाना जाता था, ठीक है। जैसे पूर्व में सम्राट कहा जाता था, पश्चिम में स्वराट स्वराट कहा जाता था, उत्तर में विराट कहा जाता था, दक्षिण में भोज और मध्य में राजा कहा जाता था। जस्ट जानकारी के लिए जान लीजिए इसको, कुछ खास इस पर प्रश्न पूछे नहीं गए हैं। इसके साथ ही ऐतरेय ब्राह्मण में सर्वप्रथम राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत मिलता है, ठीक है। तो राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत जो है ये ऐतरेय ब्राह्मण में मिलता है।
और राजा को समुद्र और पृथ्वी दोनों का ही शासक यानी कि एक राट माना जाता है। ठीक है, अथर्ववेद में भी एक राट सर्वोच्च शासक को माना गया है। तो एक राट जो है ये सबसे महत्वपूर्ण जो शासक होता था उसको कहा जाता था। नेक्स्ट है, परीक्षित को मृत्युलोक का देवता माना जाता है अथर्ववेद में। छंदोग्य उपनिषद और बृहदारण्यक में उपनिषद में आरुणि और उनके पुत्र श्वेत केतु के बीच में ब्रह्म और आत्मा के की अभिन्नता के विषय में संवाद के बारे में पता चलता है। ठीक है, फिर यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नाम है और किस पद पे ये व्यक्ति हुआ करते थे उस काल में ये हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहला है पुरोहित, जो कि राजा का प्रमुख परामर्शदाता हुआ करता था, एडवाइज एडवाइज़र हुआ करता था, इसको पुरोहित कहा जाता था। फिर सेनानी जो थे वो सेना के प्रमुख हुआ करते थे। ग्रामीण जो थे वो ग्राम का मुखिया हुआ करता था। महिषी जो था ये राजा की पत्नी को कहा जाता है। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर भी प्रश्न पूछा गया है। सुत जो है वो रथ सेना का नायक हुआ करता था, सुत सूत कहा जाता था उसको, सूत। संग्रहिता जो था वो कोषाध्यक्ष हुआ करता था। ठीक, नेक्स्ट है भाग दूध जो था वो एक कर एकत्र करने वाले अधिकारी को कहा जाता था। अक्षवाप जो है वो आय व्यय का जो गणना करता था उसको कहा जाता था अक्षवाप। पा पालागल जो है ये विदूषक को कहा जाता था। छात्री या फिर छता जो था ये प्रतिहारी या फिर दौवारिक को कहा जाता था। ठीक है, तो इसमें जो इंपॉर्टेंट है ये मैंने आपको बता दिया, ये सभी नाम आप लोग याद रखिए। पुरोहित, सेनानी, ग्रामीण, महिषी, सूत, संग्रहिता और भागदूध। इसके साथ ही शतपथ ब्राह्मण में राजसु यज्ञ का वर्णन मिलता है और राजसु राजसु जो यज्ञ होता था इसमें राजा का अभिषेक जो है ये सत्रह प्रकार के जलों से किया जाता था। इसके साथ ही उत्तर वैदिक काल में समाज को चार वर्णों में विभक्त किया गया है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ऐतरेय ब्राह्मण में चारों ही वर्णों के कर्तव्य बताए जाए, जिसमें क्षत्रिय और राजा का कर्तव्य है भूमि का, राजा जो है वो क्षत्रिय हुआ करता था जिसको भूमि का स्वामी बताया जाता था। वैश्य जो है वो दूसरे को कर देते थे। शूद्र जो है वो तीनों वर्णों के सेवक माने जाते थे। इसके साथ ही ऐतरेय ब्राह्मण में कन्या को एक चिंता का कारण माना गया है। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कन्याओं की स्थिति या फिर महिलाओं की स्थिति थोड़ी नीचे होती जा रही है जैसे जैसे हम लोग उत्तर वैदिक काल की तरफ बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की दशा में गिरावट देखी गई है। मैत्रायणी संहिता में स्त्री को पासा तथा सूरा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में गिनाया गया है। ठीक, तो ये भी आप लोग देख सकते हैं। इसके साथ ही छंदोपनिषद में तीन आश्रम का उल्लेख है, जबकि सर्वप्रथम चारों आश्रम का उल्लेख जो है ये जबालो उपनिषद में मिलता है, जिसमें ब्रह्मचर्य आता है 25 वर्षों तक, गृहस्थ आता है 25 से 50 वर्षों तक, वानप्रस्थ आता है पचास से पचहत्तर वर्षों तक और संन्यास आता है पचहत्तर से सौ वर्ष के बीच में। ठीक है, तो ऐसा माना जाता है कि मनुष्य की आयु लगभग सौ वर्ष तक मानी गई है और सभी आश्रमों को पच्चीस पच्चीस के भाग में बांटा गया है। उत्तर वैदिक काल में लोहे का एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा है और लोहे को कृष्ण आय, आयस नाम से भी बोला जाता है उत्तर वैदिक काल में। नेक्स्ट है गृह सूत्र में आठ प्रकार के विवाहों का भी उल्लेख मिलता है, जिसमें से प्रमुख हैं ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, आश विवाह, प्रजापत्य विवाह, गंधर्व विवाह, असुर विवाह, राक्षस और पिशाच विवाह का उल्लेख माना जाता है। ठीक है, तो ये सभी जो विवाह के उल्लेख हैं ये भी आप लोग देख सकते हैं। जो भी सभी इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है वो सब आप लोग देख सकते हैं। और जो भी प्रश्न है वैदिक काल से संबंधित जो भी प्रश्न है घटना चक्र से या फिर प्रीवियस ईयर के जो भी आपके पास नोट्स अवेलेबल हो, इनसे सॉल्व करिएगा, ज़रूर से सॉल्व करिएगा, क्योंकि नोट्स जो है वो एक बार में याद तभी होते हैं जब आपने उससे संबंधित जो है प्रश्न सॉल्व किए हों और ज़्यादा से ज़्यादा बार सॉल्व किए हों। ठीक है, तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगले लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करेंगे बौद्ध धर्म से संबंधित। आ, कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोगों से पूछना चाहती हूँ जिसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर से दीजिएगा। ठीक है, तो पहला प्रश्न है कि परुष्णी नदी जो है उसके तट पे दस राजाओं का युद्ध होता है। ठीक है, जिसमें से एक राजा के विपक्ष में दस राजाएं हो, राजा होते हैं। उस एक राजा का नाम आपको बताना है। दूसरा आपको बताना है सदानीरा नदी का जो मॉडर्न नाम है, जो आधुनिक नाम है, उसके बारे में आपको बताना है। तीसरा बताना है कौन सी नदी जो है वो सबसे पवित्र मानी जाती थी। नेक्स्ट आपको बताना है यजुर्वेद के ब्राह्मण के नाम। ठीक, तो ये ये सभी प्रश्न जो है ये आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर से करिएगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करेंगे बौद्ध धर्म से रिलेटेड चीज़ें। जो भी आप लोगों को नोट्स के फॉर्म में या टेबल के फॉर्म में जो भी डेटा दिया गया है ये कभी ना कभी प्रश्न पूछे गए हैं। ठीक है, तो ये सभी डेटा जो है ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही लिया गया है। इसीलिए मेरा आपसे कहना ये रहता है कि जब भी आप लोग नोट्स पढ़ें या चाहते हैं कि ये सारी चीज़ें रिवाइज हो जाएं तो उसके लिए क्या करिए कि एक बार क्वेश्चन जो है वो खुद से सॉल्व कर जाइए। ठीक है, तो घटना चक्र बहुत ईजिली अवेलेबल है कहीं पर भी आप लोग देख सकते हैं, चाहे तो पीडीएफ भी ले सकते हैं। तो वहाँ से अगर आप लोग प्रश्न को सॉल्व करेंगे, एक पर्टिकुलर चैप्टर जब भी आपको पढ़ाया जाता है उससे संबंधित सभी प्रश्नों को सॉल्व कर लीजिए और वो चैप्टर आपका पूरा पूरा तैयार हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आज के लेक्चर में बस इतना ही। Thank you for watching the lecture.